नमस्कार मैं हूं संदीप सिंग और आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल नौलेज गुरू में दोस्तों जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि हमारे प्यारे हिंदुस्तान को त्योभारों का देश की कहा जाता है क्योंकि हमारे यहां दिनों की संख्या तो 365 ही है लेकिन मनाय जाने वाले त्योहारों की संख्या दिनों की संख्या से भी कहीं ज्यादा है और ऐसा इसलिए क्योंकि हमारे प्यारे हिंदुस्तान में अलग-अलग मत, संपरदाय और धर्मों के लोग रहते हैं जिनके अपने अलग-अलग कल्चर और माननताएं हैं और सभी संप्रदाए अपनी-अपनी मानताओं के अनुसार अपने फेस्टिवल्स मनाने के लिए पूरी तरह से सुदंत रहें। इसलिए हमारे प्यारे देश के अलग-अलग हिश्चों में हर वक्त कोई न कोई तेवार मनाया ही जाता रहता है। और इन ही प्यारे फेस्टिवल्स में से एक बड़ा ही सुन्दर और प्राचीन फेस्टिवल है भगवान जगननाथ की रथयात्रा जो की हिंदुस्तान के उड़ीसा राज में प्राउंख रूप से मनाई जाती है। बलकि अब भगवान जगननाथ रथयात्रा देश के सिर्फ एक राज्य तक ही सेमित नहीं रही है बलकि देश के अन्य राज्यों के साथ साथ विस्टो के अन्य देशों के लोग भी इसे बड़े ही धूमधाम से मनाने लगे हैं। और अब हिंदुस्तान का यह तेवहार अन्तराष्ट्री तेवहार बन चुका है जिसे पूरे विस्टो भर में मनाया जाने लगा है। और इस वीडियो में हम भगवान जगननाथ की इस राथ यात्रा के संपूर इतिहास और माननेताओं के बारे में ही आपको बताने वाले हैं। वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट अगर आप चैनल पर फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं या अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। चलिए सबसे पहले बात करते हैं रथयात्र की शुरुवात कपसे हुई। तब से इसकी सुरुवात मानी जाती है और इंड्रदुम्न द्वारा मंदिर के निर्माड के बाद ही रथयात्र की शुरुवात भी कर दे थी जो आज भी निरंतर चलती आ रही है और हर वर्स असाड मास में इसे निकाला जाता है। ये तो थी सुरुवात इतिहासकारों के अधार पर लेकिन प्रभु जगनात जी की रथयात्र का वर्णन इससे पूर्व भी अनेक पुराणों में देखने को मिलता है। जैसे की इसकंद पुराण में उर्द्वाम, नाय, तंत्र और पुरी महात्म खंडेों में प्रभु जगनात रहते यत्रा का विश्तरत वर्णन देखने को मिलता है। पुराण के इन खंडों में जगनात जी की लीला, यात्रा के महत्तों और यात्रा को कैसे संपन्द करना है। इसका भी विस्तार से उलेख किया गया है। इसके बाद ब्रम्ह पुराण में भी प्रभु जगनात और उनकी यात्रा का उलेख मिलता है। इसमें पूरी के मंदिर, प्रभु जगन्नाथ की मूर्टियों और रत हयात्रा की महत्तों का वर्डन किया गया है। इसके बाद नारद पुरान और पद्म पुरान में भी प्रभु जगननाथ के भिविन उत्समों और विशेश रूप से रत हयात्रा का उलेख किया गया है, साथ ही प्रभु जगननाथ जी का गुनगान और रत हयात्रा की पवित्रता और महत्त को भी विशेश रूप से इसमे बताया गया है अब तो आप सभी को पता चल ही गया होगा कि यह आत्रा कितनी प्राचीन और कितनी महत्रपून है चलिए अब आपको बताते हैं यह आत्रा हरवर्स निकाली क्यों जाती है इसके पीछे का कारण क्या है लॉजिक क्या है and I'm sure कि आप में से ज्यादा तर लोगों को यह तो पता है कि यह आत्रा हरवर्स निकाली जाती है लेकिन क्यों निकाली जाती है इसके पीछे का रीजन क्या है इसकी जयानकारी बहुत कुछ गिने चुने लोगों को ही होगी तो चलिए रूबरू करवाते हैं आपको यात्रा के इस पच्छ से भी तो इसके भी कई क खारण है दर्सन वैसे तो जगननात प्रभू वर्स में 11 माह से भी अधिक का समय अपने मंदिर में गुजारते हैं जहां पर 200 भरसे आने वाले ज्यादातर भक्त उनका दर्सन करके क्रपा प्राप्त करही लेते हैं लेकिन कुछ ऐसे भी भक्त हैं जो मंदिर जाकर दर्सन प् कि जो भी भक्त मंदिर जाकर उनके दर्सन प्राप्त नहीं कर सकते भगवान उन्हें स्वयम ही दर्सन देने के लिए मंदिर से बाहर आ जाते हैं दूसरा कारण है समानता वैसे तो भगवान की पूजा आरती भोग और सेवा अधि ये सब कुछ ब्रामणों द्वारा ही किय जाता है लेकिन रत्यात्रा के दोरान किसी भी जातिया धर्म के लोग यात्रा में सामिल हो सकते हैं रत को खीषने में अपना सहयोग भी दे सकते हैं इस तरह से ये रत्यात्रा समानता का भी प्रतीक मानी जाती है तीसरा कारण है सांश्कतिक महत्त रत्यात्रा सिर्फ एक ध के साथ मनाई जाती है जिससे इस्थानी संस्क्रति को बढ़ावा भी मिलता है अगला कारण है भक्ति और समर्पन प्रभु जगन्नाथ जी की रत हयात्रा सभी भक्तों के लिए अपने प्रभु के प्रति भक्ति और समर्पन प्रकट करने का एक प्रमुख और सप्रदान करती रत हयात्रा के दौरान जो भी भक्त रत को खीशने का सभग चाहते हैं उनको प्राप्त होता है और ये कार भी बहुत पवित्र माना जाता है हिन्नु मानेताओं के नुसार तो ये कुछ प्रमुक कारण थे जिस वज़े से हर वर्स जगनात प्रभू की रत हयात्रा निकाली ज जाता है और इसकी सुरुवात अच्छे त्रतिया के दिन से की जाती है सबसे पहले उड़ीसा के जंगलों से बिशेश प्रकार के ब्रच्चों का चयन करके वहां से लकडी लाई जाती है फिर बड़ी बारीकी से इन रतों का निर्माड किया जाता है रत निर्माड के लिए फासी, आसरा, धौरा और साल ब्रच की लकडी का ही प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा किसी दूसरी लकडी का प्रयोग रत के निर्माण में नहीं किया जाता। साथ ही हर वर्स रतों के निर्माण में नई लकडी का ही इस्तमाल होता है। इन लकडियों से तीन रतों को तयार किया जाता है। पहला रत होता है नंदी घोस, जिसे गरुण ध्वज या कपिल धज भी कहा जाता है। इस रत में स्वयम्स इस चगर्थ के नात, प्रभुस्री जगननात जी आसीन होते हैं। दूसरा रत होता है ताल ध्वज, ये रत भगवान बलभद्र जी के लिए तयार किया जाता है, जो उचाई में नंदी घोस से थोड़ा छोटा होता है। तीसरा और अंतिम रत है माता सुबद्रा का रत, जिससे देवदलन या पद्मधज भी बोला जाता है और ये सबसे छोटा होता है, उचाई के द्रश्चमोर से। इन रतों का निर्माड उसल कारी करो द्वारा लगबग दो महीने में पूरा कर लिया जाता है। इधर रत निर्माड का कारी करम चल ही रहा होता है कि दूसरी ओर रत हैत्रा से 16 दिन पूर्व, असाड मास्पी पूरिमा के दिन, जिसे इसनान पूरिमा के नाम से भी जाना जाता है, प्रभु जगन्नात, बल्भत्र और सुबद्रा जी को एक विसेश इसनान करवाया जात इस दिन तीनों देवताओं को मंदिर के इसनान मंडप में ले जाये जाता है और वहां उन्हें 108 घड़ों के पवित्र जल से इसनान करवाये जाता है इस विसाल और ठंडे जल के इसनान के बाद ऐसी माननता है कि भगवान विमार पड़ जाते हैं इसे देव इसनान पूरी मा भी कहा जाता है और इस इसनान के बाद प्रभु को 15 दिनों के लिए सावजनिक दर्शन से दूर रखा जाता है और इस परंपरा को अंसर या अनवाशर की परंपरा भी कहा जाता है इसके पश्चात 15 दिनों की इस अवधि के दोरान प्रभु जगनात बलभद्र और माता सुबद्रफ मंदिर के अंदर ही बिसेश कच जिसे अनवासर घर भी कहा जाता है वहाँ पर ले जाकर उनकी उचित देखभाल की जाती है और उन्हें बिसेश हरबल और सुधियों से उपचारित भी किया जाता है उनकी बिमारी को दूर भी किया जाता है इस 15 दिनों की अवधि में भक्तों को प्रभु के दर्सन नहीं हो पाते हैं ऐसा माना जाता है कि भगवान इस समय अराम करते हैं और अपनी बिमारी से उबरते हैं इसके बाद अनवासर की अवधि जैस हो जाते हैं और चलिए अब आपको बताते हैं पूरी रथयात्रा की जर्णी के बारे में हर साल असाड़ मास के सुक्लपक्च की दुतिया को यह रथयात्रा श्री जगननात मंदिर से आरम होती है इस दोरान सभी देश-विदेश से आयभक पहीरत को खींचते हैं जिसे प्रभु जगननात की मौसी का घर भी माना जाता है जो कि स्री जगननात मंदिर से करीब तीन किलोमीटर दूर इस्थित है और यहां पहुँचके प्रभु जगननात भाई बलभत्र और बहन सुभत्रजी के साथ नौ दिनों तो विश्राम और आनंद करते हैं अपनी मौसी के घर पर इस दोरान प्रभु की विशेश पूजा आचना और अनुष्ठान किये जाते हैं और इस अवदी को गुंडीचा रत यात्र भी कहा जाता है नौ दिनों के प्रवास के बाद असार सुक्ल की दसमी को प्रभु जगननात भाई बलभत्र और बहन सुभत्रजी के सा वापस स्री जगननात मंदिर लौटते हैं इस वापसी यात्रा को बहुदा यात्रा कहा जाता है वापसी यात्रा के अगले दिन प्रभु को स्वण आगूस्रों से सजाया जाता है अच्छे तरीके से और तीसरे दिन प्रभु जगननात बलभद्र और माता सुभद्रा को वापस अपनी मूल जगा में जगनात मंदिर में स्थापित कर दिया जाता है और इस प्रक्रिया को नीलाद्री बिजे कहा जाता है और इसी स्थापना के साथ ही इस रथयात्रा की समापती हो जाती है जिसे ना सिर्फ हमारे प्यारे हिंदुस्तान बलकि संपूर बिश्व में बड़े ही धूमधाम और हरसो लास के साथ मनाया जाता है तो ये थी प्रभु जगन्नाथ रधियात्रा की संपोर जानकारी आपको ये वीडियो कैसा लगा अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें साथ ही कोई प्रस्निया सुझाओ हो तो कमेंट सेक्षन आपके लिए खुला है मिलते हैं आपसे नेक्स्ट इंट्रेस्टिंग वीडियो में तब तक आप अपना और अपनों को बहुत सारा खयाल रखिये और बोलिए जय जगन्नाथ नमस्कार जहिन